Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो यहाँ पर आपके लिए लेकर के आए हैं हम C S I R U G C NET और सेट के एग्ज़ाम्स के लिए आपके लिए स्टार्ट कर रहे हैं LINEAR ALGEBRA. तो ये जो लेक्चर मैं बना रहा हूँ, स्पेशली ये जो लेक्चर है बिल्कुल स्टार्टिंग से है, मतलब कि जो बिल्कुल बिगनर लेवल के ओके जो स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं मेनली फोकस करके ये जो लेक्चर है मैं यहाँ पर प्रिपेयर कर रहा हूँ। स्टार्टिंग लेवल मैंने लिख भी दिया है यहाँ पे, देखिए कि स्टार्टिंग लेवल से जो स्टूडेंट्स जिनको पढ़ना है उनके लिए मैं यहाँ पे लेकर के आया हूँ। सो चलिए स्टार्ट करते हैं LINEAR ALGEBRA. देखिए LINEAR ALGEBRA एक हमारा पूरा का पूरा क्या होता है, LINEAR ALGEBRA जो है, ओके LINEAR ALGEBRA ये एक तरीके से मान लो कि ये पूरी आपकी यूनिट है, मान क्या लो होती है, ये पूरी की पूरी यूनिट है और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। यदि आप इसको देखो LINEAR ALGEBRA के अंदर बहुत सारी यूनिट होती है, बट इसकी स्टार्ट आप देखोगे बहुत सारे टीचर्स किससे करते हैं, वेक्टर स्पेस से करते हैं। ओके, इसकी स्टार्ट किससे करते हैं, वेक्टर स्पेस से करते हैं। और वेक्टर स्पेस स्पेस सीखने के बाद फिर क्या करते हैं, फिर फाइनली इसमें मैट्रिसेस का आइडिया जो होता है इसमें इनकॉर्पोरेट करते हैं। मतलब बाद में क्या करते हैं कि वेक्टर स्पेस में मैट्रिसेस को ले करके आते हैं। बट मैं आपके लिए पहले जो है और इसमें आपको मैं पहले क्या लेकर के आऊँगा, मैट्रिसेस को आपको लेकर के आऊँगा। ओके, तो अब इस चैप्टर में यदि मैं, मैं मैट्रिसेस से शुरुआत करता हूँ तो आपको बहुत सारी जानकारी, बहुत सारी कंसेप्ट्स की ज़रूरत होती है। जो एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा हुआ करता है, जिसमें हम ग्रुप पढ़ते हैं, फील्ड पढ़ते हैं, सब ग्रुप पढ़ते हैं, ओके, ग्रुप वाइड पढ़ते हैं, तो उसका भी इसमें इस्तेमाल हुआ करता है। तो सबसे पहले थोड़ी सी हमें किसकी ज़रूरत है, हमें थोड़ी सी प्रीवियस नॉलेज की ज़रूरत है, ज़रूरत है। ओके, तो हमें थोड़ी सी प्रीवियस नॉलेज की ज़रूरत है, मतलब जो हम पहले पढ़ करके आए हुए हैं, जो थोड़ी सी इंट्रोडक्शन हमें ज़रूरत है, उसको यहाँ पे इस चैप्टर में देखना पड़ेगा। ओके, उसका तो यूज़ होगा ही, उसको अपन टाल नहीं सकते हैं। तो क्या-क्या देखना पड़ेगा, क्या-क्या जान लो उसमें। देखो तो पहली चीज़ तो सेट के बारे में जान लो। आपको सेट वही आप जो पढ़ के आए हो बेसिक क्लासेस में, उसकी जानकारी आपको लगेगी। ओके, तो सेट आपको लगेगा। देन उसके बाद में आपको किसकी जानकारी होनी चाहिए, आपको ग्रुप की जानकारी होनी चाहिए। ग्रुप के बाद आपको किसकी जानकारी होनी चाहिए, फील्ड की जानकारी होनी चाहिए। तो ये जो बेसिक रिक्वेसाइट है, ये बेसिक डिमांड है इस चैप्टर की, ये हमको सबसे पहले फुलफिल करनी पड़ेगी। ओके, तो आइए सबसे पहले मैं थोड़ा सा बेसिक लेकर के चलूँगा, जो आपके पास में जो आप पढ़ करके आए हैं बेसिक जो आपका है वो पहले मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा। ओके, तो बेसिक में सबसे पहले मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ सेट वाली बात। तो सेट आई होप आप लोग जो जानते हो सब कुछ, सेट क्या होता है, collection of well defined element जो होता है वो सेट होता है। अब सेट में आपके पास में दो टाइप के सेट होते हैं, एक होता है फाइनाइट और एक होता है इनफाइनाइट।
ओके, देखिए मैं वो बातें करूँगा जो आपको दिक्कत करती हैं, जो बातें आपको किताब में है, जो आप खुद पढ़ लेते हो, उस पर मैं समय ख़राब नहीं करूँगा। तो एक तो फाइनाइट सेट हुआ करता है और एक इनफाइनाइट सेट हुआ करता है। इसमें भी क्या लॉजिक है भाई, फाइनाइट और इनफाइनाइट तो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, फिर इसको मैं क्यों बता रहा हूँ। देखिए फाइनाइट सेट में इनफाइनाइट सेट में भी टाइप बट जाते हैं, मतलब इसको भी डिस्ट्रीब्यूट किया जा सकता है। अब यदि मैं इनफाइनाइट सेट की बात करूं तो इनफाइनाइट सेट की यदि मैं बात करता हूं, देखो इनफाइनाइट सेट को ही डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। इनफाइनाइट सेट को दो तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। एक होता है काउंटेबल इनफाइनाइट, काउंटेबल या countably infinite, countably infinite. Countably infinite का मतलब ऐसे समझो कि इनफाइनाइट तो है, मगर उनको आप ये बता सकते हो कि पहला नंबर कौन सा है, दूसरा नंबर कौन सा है, तीसरा नंबर कौन सा है, मतलब इंफॉर्मेशन दे सकते हो कुछ एलिमेंट के बारे में। एग्जाम्पल में यदि बात करूं नेचुरल नंबर, तो नेचुरल नंबर जो है इनफाइनाइट तो है, मगर ये काउंटेबली इनफाइनाइट है, because आपका लास्ट एलिमेंट आपको पता नहीं, आप पता नहीं कर सकते, बट इसका फर्स्ट एलिमेंट आप बता सकते हो कि इसका पहला एलिमेंट वन है। अगर आप कुछ भी बता पा रहे हो तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है काउंटेबली इनफाइनाइट, अगर आप कुछ भी बता पा रहे हो। और अगर आप कुछ नहीं बता पा रहे हो तो फिर वो फिर क्या कहलाता है, फिर वो कहलाता है अनकाउंटेबली इनफाइनाइट, अनकाउंटेबली इनफाइनाइट। तो आपने क्या सीखा, मजे की बात क्या है कि जो इनफाइनाइट सेट होते हैं वो भी आपने दो तरीके के देख लिए, एक काउंटेबली इनफाइनाइट, दूसरा अनकाउंटेबली इनफाइनाइट। चलिए कुछ एग्जांपल दे दिए जाएं काउंटेबली इनफाइनाइट सेट के। काउंटेबली इनफाइनाइट सेट के नेचुरल नंबर। अब देखो क्योंकि आप हायर मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो तो सिंबल में सब में ये लगता है, डबल लगता है यार, बट ये हमारे इंडियन एजुकेशन की प्रॉब्लम ही मैं समझूंगा कि यहाँ पर पहले हमको सिंपल सिंबल पढ़ाते हैं, उसके बाद में डबल सिंबल इस तरीके के पढ़ाते हैं। यार ज़िंदगी भर सिंबल एक रखो ना, क्यों कंफ्यूज करते हो, ये बड़ी मुझे प्रॉब्लम समझ में आती है, है ना। तो अब देखिए दूसरा जो है, अब जो नए सिंबल्स हैं वो भी एक ही होते हैं, मतलब उनमें डबल लाइन खींच दो। खैर मैं नहीं बना रहा हूँ, बार बार समय ख़राब होता है। ओके, तो नेचुरल नंबर सेट हो गया, ये क्या काउंटेबली फाइन इनफाइनाइट है। जेड भी क्या काउंटेबली इनफाइनाइट है, रेशनल नंबर भी क्या काउंटेबली इनफाइनाइट है। अगर मैं अनकाउंटेबली इनफाइनाइट की बात करूं तो कौन कौन से नंबर हैं, R real number, set of real number, ये है सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, ये क्या है set of complex number. Okay, ये क्या है power set of natural number, याद रखना power set of natural number, ठीक है ना, power set of natural number. तो ये जो मैंने आपके सामने एग्जांपल दिए हैं ये अनकाउंटेबली इनफाइनाइट नंबर, अनकाउंटेबल, इनको अनकाउंटेबल सेट भी आप बोल सकते हो, ये अनकाउंटेबली इनफाइनाइट है। एक है काउंटेबली इनफाइनाइट और एक है अनकाउंटेबली इनफाइनाइट। तो एक तरीके से देखा जाए तो मैं काउंटेबल सेट्स को भी दो पार्ट से बदल सकता हूँ। यदि मैं इसी आइडिया को लेकर के यदि मैं काउंटेबल सेट की बात करूं, ओके, तो यदि मैं काउंटेबल सेट की बात करूं कि जो गणना योग्य सेट हैं वो दो टाइप के हो गए हैं, एक फाइनाइट काउंटेबल, दूसरा है काउंटेबल इनफाइनाइट। ओके, सो एक है फाइनाइट, ओके, और दूसरा है क्या इनफाइनाइट।
इनफाइनाइट काउंटेबल। ओके, तो काउंटेबल में फाइनाइट में आप जान चुके हो, सेट ऑफ वॉवेल्स होता है, जैसे आपने ए ले लिया, ए ई आई ओ यू, ये काउंटेबल भी है और साथ में क्या फाइनाइट भी है। बट काउंटेबल इनफाइनाइट में आपने देख लिया था क्या होता है, नेचुरल नंबर होता है, ठीक है ना। अभी मैंने मैंने आपको बताया नेचुरल नंबर होता है, सेट ऑफ इंटीजर्स होता है। तो ये सब के सब क्या होते हैं, काउंटेबली इनफाइनाइट या काउंटेबली फाइनाइट, इनको इस तरीके से बोला जाता है। Okay, countably finite and countably infinite या काउंटेबल फाइनाइट काउंटेबल इनफाइनाइट, इनको इस तरीके से बोला जाता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। चलिए कुछ और कंसेप्ट, छोटे छोटे कंसेप्ट की बात करते हैं। चलिए थोड़ा सा देखिए इसको और इसमें प्रकाश डालते हैं। जब आपके पास कोई फाइनाइटली काउंटेबल सेट होता है तो आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, A is the collection of element I X I. Okay, यहाँ पे आई एक निश्चित नंबर की तरफ वेरी करेगा, so I belongs to del, yes ये होता है। इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए इसको और क्या लिख सकते हैं, आप इसको लिख सकते हो यहाँ पे इसी चीज़ को कि कार्डिनलिटी ऑफ ए, कार्डिनलिटी मतलब number of element is equals to N, where N belongs to some natural number, where N belongs to some natural number. इसको क्या बोलते हो, डिटर्मिनेंट ए जो दिख रहा है आपको, इसको बोलते हो कार्डिनलिटी ऑफ ए। तो यदि ये बनता नहीं है तो आप लोग लिख लो कि ए को बोलते हैं, ये जो बॉक्स लगा हुआ है इसका मतलब होता है कार्डिनलिटी ऑफ ए। ओके, अब देखो प्रॉब्लम क्या, बेसिक क्लासेस में इसको क्या बोलते थे, एन ए बोलते थे, और हायर क्लासेस में इसको क्या बोलते हैं, इसी को मॉड ए बोलने लगते हो। ओके, मतलब वही कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है। चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं रेशनल नंबर की, ठीक ना। रेशनल नंबर की बात कर लेते हैं कि रेशनल नंबर क्या हुआ करता है। देखिए रेशियोनल नंबर, ओके, तो सब लोग पढ़ कर क्या हो कि रेशनल नंबर क्या होता है, the number in the form of P upon Q where Q is not equal to zero. बिल्कुल भाई सही बात है, P upon Q where is Q is not equal to zero is called rational number. यहाँ पर पी और क्यू ये सब के सब क्या होते हैं, इंटीजर्स होते हैं। पी और क्यू क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं। और याद रखना कि इसमें हम क्या लिखते हैं, इसमें हम लिखते हैं को प्राइम, यानी P Q equals to one. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब इसका कॉमन फैक्टर लिखा है, ठीक है ना, P comma Q equals to one, तो मतलब ये को प्राइम है। तो इस चीज़ का मतलब क्या है, ये है को प्राइम, यस, ऐसा लिखा जाता है इसको। ये, ये तो आपके लिए मैंने क्या बताया आपको, मैंने आपको रेशनल नंबर के बारे में सारी जानकारी आपको मैंने दे दी है, ठीक है ना। अब देखिए तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि जो रेशनल रियल नंबर है, real number is the union of rational as well as irrational, Q dash बोल सकते हो इसी को, या इसी को बोलते हैं R equal to rational number is, sorry real number is the union of rational as well as irrational, Q bar को इरेशनल बोलते हैं। और यदि हम सबसेट का आइडिया देखें, सबसेट के आइडिया को देखें तो natural number is the subset of whole number, is the subset of integers, is the subset of rational number, is the subset of real number, and finally जो सबसे बड़ा सेट होता है उसको हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर। तो सी डैश ऐसे करके कर दो, है ना, नीचे नहीं बनाना था, हाँ ये तो ये क्या कहलाता है? इसको हम बोलते हैं set of complex number, set of complex number, ठीक है ना, सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। तो काफ़ी सारी नई नई चीज़ें आपको जाननी है, इसलिए मैं ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ कि आपको कम से कम INTRODUCTION तो मिल जाए। बाद में ये सिंबल्स यूज़ होते हैं तो बड़ी दिक्कत होती है दोस्तों, इसलिए ये चीज़ें आपको बताना बहुत आवश्यक है। चलो आगे देखते हैं। तो सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर आपने देख लिया है ना। तो सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर को एक तो अभी मैंने किस रूल से दिखाया, सी से, इसको सी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो ये भी लिख लो एक चीज़ आप कि सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर जो हुआ करता है, set of complex number, okay. तो सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर को आप किससे शो करते हो, आइदर सी या सी क्रॉस कर दो, सी इस तरीके से डैश करके कर दो, ओके। इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे करके, सारी चीज़ें एक ही है, ओके, ये हुआ करता है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर एक्चुअली होता क्या आपको पता है, कॉम्प्लेक्स नंबर जब आप real number, real axis, okay, this is called real Z, and ये क्या होता है, ये आपका होता है इमेजिनरी ऑफ जेड में जब आप क्रॉस करते हो तो इस पॉइंट पर आपको क्या मिलता है, complex number, and this is Z equal to X plus I Y, okay. तो आप क्या समझ सकते हो कि कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है वो दो रियल नंबर का क्या होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट बना करता है। तो complex number is the Cartesian product of the two numbers, ठीक है। तो ये तो सारी की सारी चीज़ें हो गई रिलेटेड टू our basic. अब आगे पढ़ते हैं, देखिए आगे चलेंगे, आगे चलते हैं, मैं आपको थोड़ा सा ग्रुप थ्योरी की तरफ लेके चलता हूँ, क्योंकि ग्रुप थ्योरी भी अब आने वाली है। ग्रुप थ्योरी का आइडिया जो है ये हमारे इस चैप्टर में लगने वाला है, तो ग्रुप थ्योरी के कंसेप्ट्स की तरफ मैं लेके चलता हूँ, ओके, ग्रुप थ्योरी के कंसेप्ट की तरफ। तो ग्रुप थ्योरी में सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले सेट होता है, सेट के बाद क्या बनता है, सेट बनता है, ग्रुप बनता है, और जो ग्रुप होता है वो क्या बनता है, वो अबेलियन ग्रुप बनता है, ओके। ग्रुप जो होता है वो क्या बनता है, अबेलियन ग्रुप, और अबेलियन ग्रुप क्या बनता है, जाकर के फाइनली फील्ड बनता है। ये नहीं कहूँगा कि मतलब अबेलियन ग्रुप बनता है, ग्रुप से ही एक और ब्रांच निकलती है जो बन जाएगा क्या, फील्ड बन जाएगा। तो हमें सारा जानना पड़ेगा, सेट तो देख लिया हमने, ग्रुप जानना पड़ेगा, अबेलियन ग्रुप जानना पड़ेगा और फील्ड जानना पड़ेगा, ओके। और अब आगे बढ़ते हैं, तो ग्रुप को समझने के लिए हमें समझना पड़ेगा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, क्योंकि जब तक हम एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर नहीं समझेंगे तो हमें ग्रुप समझ में नहीं आएगा, ओके। तो हेडिंग डाल लीजिए एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। भाई एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या है, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या है, ओके। कोई इस तरीके का स्ट्रक्चर, यहाँ पे सेट ए है और सेट ए जो है मल्टीपल बाइनरी ऑपरेशंस के साथ ऑपरेट हो रहा है। ये बाइनरी ऑपरेशन वन है, ये बाइनरी ऑपरेशन टू है, ये बाइनरी ऑपरेशन थ्री है, इनके साथ सेट ए जो है ऑपरेट हो रहा है। सबके साथ क्या है, बाइनरी ऑपरेशन है। और किसी भी बाइनरी ऑपरेशन के साथ ऑपरेट होने पर, ओके, सेट ए मतलब ए जो है बिलोंग्स टू कैपिटल ए है, B belongs to capital A है। अब ए और बी आपस में ऑपरेट करते हैं, चाहे वो ऑपरेशन वन हो, चाहे वो ऑपरेशन टू हो, चाहे वो ऑपरेशन थ्री हो, है ना, operation two, operation three, किसी भी ऑपरेशन में ऑपरेट करते हैं तो जो आता है वो सेट ए के अंदर ही होता है। ओके, तो ऐसे ऑपरेशन को हम क्या बोलते हैं? बाइनरी ऑपरेशन बोलते हैं। और इस टाइप का जो स्ट्रक्चर कहलाता है, ये स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। तो खास बात क्या है कि ये जो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर होता है, इसमें जो सेट हुआ करता है ये क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। ओके, इस सेट के जो एलिमेंट होते हैं, मतलब ये जो ये जो ऑपरेशन होता है वो क्लोजर होता है। सारे ऑपरेशन क्या होंगे? क्लोजर। तो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर मतलब अगर दिए गए सारे ऑपरेशन किसी पर्टिकुलर सेट के लिए क्लोजर होते हैं तो वो स्ट्रक्चर क्या कहलाएगा? एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर कहलाएगा। आइए कुछ डेफिनेशन लिख लेते हैं, क्या होता है डेफिनेशन इसका। यस लिखिए। सबसे पहले ये क्या होता है algebraic structure? A okay operation है asterisk one, asterisk two, asterisk three and so on. ये आपके सामने ऑपरेशंस दिए गए हैं। लिखिए definition, a non empty set, a non empty set with finite with finite number of binary operation, with finite number of binary operation. हाँ याद रखिएगा कि ये फाइनाइट होंगे, जितने भी होंगे फाइनाइट होंगे, X four, X five, X N, asterisk बोलना था, एक्स बोल गया गलती से। With finite number of binary operation is called, is called algebraic structure, is called algebraic structure. अब एक चीज याद रखो, देखो यहाँ पे क्या बोल दिया मैंने, बाइनरी बोला है, है ना, define with finite number of binary operation. तो बाइनरी ऑपरेशन आ चुका है, मतलब अपने आप आपके मन में हो जाएगा कि ये कौन सी प्रॉपर्टी होगी, ये क्लोजर प्रॉपर्टी को फॉलो करता होगा। तो ये हो चुका है एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर की हमने बात कर ली है, आगे बढ़ेंगे। अब हम बात करते हैं ग्रुप की, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं ग्रुप की, बट हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे कि cardinality infinite finitely countable set की क्या होती है इस। तो फाइनाइटली काउंटेबल सेट की कार्डिनलिटी, यदि मान लीजिए आपके पास में finitely sorry infinitely countable, finitely countable बोल गया मैं, इनफाइनाइटली काउंटेबल बल सेट है आपके पास में और आप इसकी कार्डिनलिटी निकाल रहे हो, ओके, आप इसकी कार्डिनलिटी निकाल रहे हो, तो इसकी कार्डिनलिटी को एक सिंबल से शो किया जाता है, इसकी कार्डिनलिटी को एक सिंबल से शो किया जाता है। इसको कुछ इस तरीके से बनाओ, एक्स बना करके यहाँ पर नॉट लगा दिया करो, ओके, ये वाला सीधा रखो और ये वाला आप क्या कर दो, टेढ़ा कर दो, ओके, इसका ये लाइन सीधी और ये लाइन टेढ़ी, इसको नॉट कहते हैं। इसको बोलते हैं एलिफ not, इसको क्या बोलते हैं, एलिफ not.
Aleph naught, ठीक है ना। तो ये इनफाइनाइटली काउंटेबल सेट की जो है कार्डिनलिटी है। जैसे एग्जांपल आपसे बोला गया कि कार्डिनलिटी ऑफ क्यू क्या होगी, सो आप क्या बोलोगे, इसको सीधा बनाओ, ओके सॉरी ये वाला सीधा और इसको मोड़ दो, this is called Aleph naught. तो cardinality of natural number this is equals to, okay ये सीधा जाएगा और ये कर दिया, so this is called Aleph naught. तो ये कंसेप्ट माना गया है कि एलेफ नॉट जो होता है वो क-, क्या होता है, कार्डिनलिटी होती है किसकी, इनफाइनाइटली काउंटेबल सेट की या काउंटेबली इनफाइनाइट सेट, इसी को बोलते हैं इनफाइनाइटली काउंटेबल सेट। ये सॉरी सॉरी मेरे को मैंने इनफाइनाइटली काउंटेबल लिख दिया, इससे मैं लिखना था काउंटेबल इनफाइनाइट। ओके इसको मैं सही कर देता हूँ, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दोनों में ही। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं cardinality countably infinite set, countably infinite set की जो कार्डिनलिटी होती है इसको हम एलेफ नॉट से शो किया करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब देखिए, एक आगे क्या बनना है हमें, हमें आगे पढ़ना है, इसमें हमें पढ़ना है ग्रुप के बारे में, ठीक है ना। तो आपने ग्रुप देख, अभी आपने क्या देखा, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, फिर मैंने थोड़ी सी यहाँ पर बात कर दी काउंटेबली सेट की कार्डिनलिटी के बारे में, इनफाइनाइटली काउंटेबल सेट की कार्डिनलिटी के बारे में, थोड़ा सा ये टॉपिक अलग था। और वापस हम अपने इसी टॉपिक पे आते हैं जहाँ पर हम पढ़ रहे थे। तो अब हमें पढ़ना पड़ेगा यहाँ पर ग्रुप। तो देखिए ग्रुप क्या होता है, ओके ग्रुप क्या होता है, ग्रुप तो एक algebraic structure is said to be a group, है ना। लिखिए an algebraic structure, an algebraic structure is said to be a, a group. एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर जो होता है उसे ग्रुप कहा जाता है। कब? ओके इफ, अगर वो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर जो है ग्रुप तब कहा जाएगा इफ, ठीक ना, वो जो स्ट्रक्चर होगा वो पांच प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा। अगर वो पांच प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा, कैसी प्रॉपर्टी है, सी है, ए है, ई है, ई है, सॉरी चार प्रॉपर्टी, अगर पांच को कर देगा तो उसको अबेलियन ग्रुप बोलेंगे। तो अगर कोई आपके पास में सेट है और वो सेट एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर में जो सेट बैठा हुआ है इन चार प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है, ओके, तो वो क्या बन जाएगा, वो सेट कन्वर्ट हो जाएगा ग्रुप में, वो सेट कहलाएगा ग्रुप में। तो देखिए सी का मतलब क्या है, नंबर वन क्लोजर, ओके तो क्लोजर हो जाएगा। दूसरा मतलब क्या है, दूसरा है एसोसिएटिव, ए का मतलब क्या है, एसोसिएटिव। तीसरा ई का मतलब क्या है, existence of additive element, okay, existence of additive element, okay, sorry identity element, हाँ एडिटिव बोल गया, आइडेंटिटी एलिमेंट, ओके। और चौथा कौन सा है? Existence of inverse element, yes. तो अगर ये चार प्रॉपर्टी कोई शो कर रहा है तो वो क्या बन जाएगा? ग्रुप बन जाएगा। अगर चार प्रॉपर्टी कोई शो कर रहा है कोई सेट, ओके, दिए गए एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर में, तो वो क्या बन जाएगा? ग्रुप बन जाएगा। और इसके अलावा अगर कोई पांचवी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर देता है तो बन जाएगा अबेलियन ग्रुप। क्या बन जाएगा? अबेलियन ग्रुप, यस। तो अभी आपने कौन कौन सी प्रॉपर्टी देख ली है ग्रुप बनने के लिए? आपने देख ली है कि ग्रुप बनने के लिए प्रॉपर्टी होती नंबर वन आपने देखी है कौन कौन सी होती, क्लोजर सी। दूसरे नंबर पे आपने देखी क्या? एसोसिएटिव। तीसरे नंबर पे आपने देखी है क्या? आइडेंटिटी एलिमेंट, है ना, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट, है ना। और चौथे में देखिए क्या? एग्जिस्टेंस ऑफ, है ना, आइडेंट इनवर्स, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, ठीक है ना। क्या बताया था मैंने, देखिए existence of identity element and existence of inverse element. तो यदि यहाँ पर एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट और एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स एलिमेंट यदि एग्जिस्ट कर देता है, आई फॉर आइडेंटिटी और आई फॉर इनवर्स, तो ये क्या बन जाता है? ग्रुप बन जाता है। इसके एक्स्ट्रा में एक और प्रॉपर्टी देखिए, इसके एक्स्ट्रा में एक और प्रॉपर्टी, अगर कोई ऑपरेशन के रिस्पेक्ट में कोई दिया गया सेट कॉम्यूटेटिव हो तो ऐसे ग्रुप को हम क्या बोलेंगे? तब ये कहलाता है अबेलियन ग्रुप। अगर पांच प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाती हैं तो ये बन जाता है अबेलियन ग्रुप। तो चलिए ग्रुप की बात हो चुकी है, अबेलियन ग्रुप की बात कर दी है मैंने। और एक और ग्रुप होता है साइक्लिक ग्रुप। तो साइक्लिक ग्रुप के बारे में बात कर देंगे कि साइक्लिक ग्रुप क्या हुआ करता है। देखिए साइक्लिक ग्रुप है, तो इसको ऐसे समझो कि अगर कोई ग्रुप है वो एक ही एलिमेंट से जनरेट होता है। If a given group, if a given group is generated by a single element, generated by single element, अगर कोई ग्रुप सिंगल एलिमेंट से जनरेट होता है then it's said to be be cyclic group, ठीक है। तो अभी हमारा उद्देश्य जो है ग्रुप थ्योरी पढ़ना नहीं है, ये तो मैं जस्ट इंट्रोडक्टरी आपको क्लास दे रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे ग्रुप थ्योरी हम नहीं डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हमने आपको केवल, हम्म, थोड़ा सा ऊपर ऊपर से हमने आपको ग्रुप के बारे में बता दिया। चलिए अब थोड़ा सा हम अबेलियन ग्रुप के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि अबेलियन ग्रुप के पढ़ने के बाद में हम किसकी बात करेंगे, हम फील्ड की बात करेंगे। तो आइए हम अबेलियन ग्रुप की बात कर लेते हैं कि अबेलियन ग्रुप क्या है, इसकी प्रॉपर्टी क्या है। Abelian group, okay, yes, abelian group है। अब देखिए मान लीजिए आपके पास, सबसे पहले मैं स्ट्रक्चर लिख रहा हूं ग्रुप का, okay, a group, a group है ना, G over operation O, over operation O, मतलब आपके पास ग्रुप जी है और ऑपरेशन क्या है, ओ है, is said to be, to be an abelian group, abelian group. समझो बात को, आपके पास मतलब ये लिखा है जी और ये लिखा है ओ। ये जो आपके पास में स्ट्रक्चर है, ये आपके पास में जो है, ये जी यहाँ पर अबेलियन ग्रुप कब कहलाएगा, अबेलियन ग्रुप कब कहलाएगा? ओके, अबेलियन ग्रुप कब कहलाएगा? यहाँ पर जी, जी क्या आपके पास में ये कोई ग्रुप है, ओके, या कोई सेट है, और आपके पास में ओ क्या है, ऑपरेशन है, ये अबेलियन ग्रुप कब कहलाएगा? अब एक चीज़ ये समझो कि कुछ एलिमेंट लेकर के हमको समझना पड़ेगा, कुछ एलिमेंट लेकर के हमको समझना पड़ेगा। जैसे हमारे पास में ये फैमिली है जी की, और जी के अंदर कुछ एलिमेंट हम ले रहे हैं, A B C, some type of element आप ले रहे हैं, ओके, ये जी है, ओके। ऑपरेशन का नाम क्या है, ओ है। ऑपरेशन का नाम क्या है, ओ है। तो पहली प्रॉपर्टी है, फर्स्ट प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी। पहली प्रॉपर्टी मैंने बता दी आपको क्या, क्लोजर प्रॉपर्टी। अब थोड़ा डिटेल में बता रहा हूँ, अभी तो मैंने बताया था आपको कि पाँच प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करना चाहिए, है ना। तो पहली प्रॉपर्टी है क्लोजर प्रॉपर्टी। तो क्लोजर प्रॉपर्टी क्या कहती है कि ए का एलिमेंट ए का ऑपरेशन एलिमेंट बी के साथ, ओ को ब्रैकेट में मत रखिए, ओ का ऑपरेशन किसके साथ, बी के साथ, जो भी आएगा that also belongs to G, that also belongs to G, ठीक है ना। वेयर मैंने पहले ही बता दिया है A comma B are the element of G. तो ये जो उन दोनों का ऑपरेशन आएगा वो भी क्या होगा, जी से होगा, मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी को ये शो करेगा। ओके, एज एन एग्जाम्पल आप डॉट एग्जाम्पल ले सकते हो, या एग्जाम्पल में फॉर्म में कहो कि क्या अगर आपके पास कोई स्ट्रक्चर है, ओके, आपके पास कोई ग्रुप जी है और जो परफॉर्मेंस आप कर रहे हो यहाँ पे ऑपरेशन है आपका डॉट है, तो आप क्या कहोगे यहाँ पे, आप ये कह सकते हो कि A dot B, A dot B, okay, A और बी का आप मल्टीप्लाई करोगे तो वो भी किससे होगा, जो सेट आंसर आएगा वो भी क्या होगा, जी का होगा। तो मतलब कुल मिला के आपको ये याद रखना है कि ए ऑपरेशन बी जो है वो जो आंसर आएगा वो भी किसमें से होगा, जो ग्रुप ग्रुप का एलिमेंट होगा, जी का एलिमेंट होगा। तो आपका ये जो ऑपरेशन बन जाएगा ये कैसा बन जाएगा आपका, ये क्लोजर ऑपरेशन हो जाएगा, ये क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रहा है। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी को देखते हैं। अगली जो सेकेंड नंबर प्रॉपर्टी है वो क्या है, एसोसिएटिव। ओके, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी मतलब कि जी जो होना चाहिए should be associative. जी को क्या होना चाहिए, एसोसिएटिव होना चाहिए। तो फॉर एग्जांपल जी के अंदर कुछ एलिमेंट मैं ले लेता हूँ ए बी सी, तो क्या रूल बनेगा कि ए, हाँ ये देखो, तो जो ग्रुप जी है वो ओ, ओ में क्या होना चाहिए, एसोसिएटिव होना चाहिए। ग्रुप जी के एलिमेंट्स को ओ में एसोसिएटिव होना चाहिए। So A operation B operation C, यदि मैं लिखूं A operation B operation C, this is equal to A operation whole B operation C. यदि ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है तो आपका क्या होगा, ये ग्रुप जो होगा ये एसोसिएटिव ही होगा। तीसरी प्रॉपर्टी की बात करते हैं, थर्ड प्रॉपर्टी जो शो होनी चाहिए अबेलियन ग्रुप बनने के लिए किसी ग्रुप के द्वारा, वो होनी चाहिए कौन सी, है ना, identity, existence of identity element. मतलब कि जो ग्रुप जी है अगर ये अबेलियन है तो G should having, G should have, G having Identity element, identity element. Okay, identity element का मतलब क्या है? देखिए, for all, okay, for every E belongs to G, ठीक है ना। हाँ, ये देखिए, देखिए यहाँ पर की है कि यहाँ पर एक एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए, एक एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए। हाँ, मैंने फॉर एवरी बोल दिया, इसका मतलब होता है there is, okay, इसका मतलब होता है there is some, ऐसे बनाओ टी टाइप का, ओके, और यहाँ करके ऐसे कर दो, यस, तो इसको बोलते हैं there is, there is, okay, there is some element E, there is some element E belongs to set G, okay, belongs to set G. तो आपके पास कोई एलिमेंट होना चाहिए जी के अंदर, सेट जी के अंदर, सच that, such that क्या होगा, चाहे ई का ऑपरेशन आप ए के साथ करो या ए का ऑपरेशन आप किसके साथ कर दो, ए का ऑपरेशन आप ई के साथ कर दो, हमेशा क्या आना चाहिए आपके पास में, ए आना चाहिए। अगर ये कहलाती है, इसको बोलते हैं आइडेंटिटी एलिमेंट। अगर ऐसा ऑपरेशन संभव हो पा रहा है तो इसका मतलब जो ई है आपका वो क्या है, ई आपका जो है वो that is identity element है आपका। ई जो है आपका क्या होना चाहिए, आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए। एक बार फिर से बताता हूँ, there is some E belongs to G such that E operation with O equal to A operation with E is equals to A where A belongs to G. Okay, यहाँ पे ए क्या होगा, जी को बिलोंग करेगा, मतलब हर एक एलिमेंट के लिए एक आपके पास में आइडेंटिटी एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रॉपर्टी क्या सी है। अगली प्रॉपर्टी है existence of inverse element, existence of inverse element, existence of inverse element. ये देखिए क्या कहता है यहाँ पे, ये चीज समझिए, there exist, there exist A inverse, there is exist A inverse belongs to G. यहाँ पर क्या होना चाहिए, उसी ग्रुप, उसी सेट में, उसी ग्रुप में एक आपके पास में ए इनवर्स एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए, ए इनवर्स होना चाहिए उसी सेट के अंदर, है ना, कुछ इस तरह से, सच that, इसको यहाँ पे लिखूंगा सच that, such that का सिंबल ये दो होता है या एक स्लैश भी होता है इस तरीके का, खड़ी line, such that A inverse operation with A is equals to A operation with A inverse, this is equals to E, मतलब identity element, okay, for all A belongs to G. मतलब हर एलिमेंट का अगर आप उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई या मल्टीप्लाई माफ कीजिएगा ऑपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पर एक एलिमेंट एग्जिस्ट करना चाहिए, ई एग्जिस्ट करना चाहिए, तभी यह क्या कहलाएगा, एग्जिस्टेंस ऑफ inverse element okay ये हो जाएगा। चलिए तो ये चार प्रॉपर्टी अगर जिस सेट ने सेटिस्फाई कर दी है, अगर ये सेट चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर चुका है तो ये क्या बन चुका है? ये ग्रुप बन चुका है। अब एक और लास्ट प्रॉपर्टी आती है, जिसका नाम है कम्यूटेटिव। तो देखिए कम्यूटेटिव के लिए समझिए क्या है, लाओ। तो कम्यूटेटिव के लिए क्या सीन बनेगा? कम्यूटेटिव के लिए क्या सीन बनेगा देखिए। ओके, अगर ग्रुप जो है पांचवी प्रॉपर्टी कम्यूटेटिव को सेटिस्फाई कर देता तो ये बन जाएगा अबेलियन ग्रुप। तो कम्यूटेटिव के लिए रूल बनेगा A O B equals to B O A, मतलब A operation with B equals to B operation with A for all A comma B belongs to G. Okay, for all A comma B belongs to B. Then तो अब हम क्या लगते हैं कि अगर ये प्रॉपर्टी कर दिया है then आपका जो ग्रुप है, then group क्या ग्रुप है, जी ओ, मतलब सेट जी है और ऑपरेशन ओ है, is said to be, is said to be an abelian group. तो ये जो आपका ग्रुप है इस समय ये क्या कहलाएगा, ये अबेलियन ग्रुप कहलाएगा, is said to be an abelian group. Okay, तो ये ग्रुप के बारे में मैंने आपको सारी बातें बता दी हैं। अब देखिए ग्रुप के बाद आता है फील्ड, और फील्ड एक काफ़ी ज़्यादा मतलब कि बढ़िया कंसेप्ट है, डिफिकल्ट कंसेप्ट है, और इसको हम फील्ड के कंसेप्ट को समझने वाले हैं। ओके, तो फील्ड का नाम सुनते ही हमारे मन में सवाल उठता है कि what is field, मतलब कि फील्ड क्या है। Okay, what is field, field क्या है? तो देखिए फील्ड का जो मैं लिख सकता हूँ फील्ड की डेफिनेशन लिखिए, field is an field, field is algebraic structure, algebraic structure. Okay, field is algebraic structure of type, ये क्या है, एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है ऑफ टाइप, कैसा है, एफ। ओके, और यहाँ पर दो ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं, एक पहला और एक दूसरा। तो फिलहाल मैं दो ऑपरेशन प्लस और मल्टीप्लाई ले रहा हूँ, प्लस एंड डॉट। ओके, तो field is an algebraic structure of plus and dot. देखिए यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल में प्लस और डॉट लिया है, आप कोई भी दो ऑपरेशन ले सकते हो। जैसे सपोज के लिए आप एफ ले लो और यहाँ पर दो operation O one and O two, दो ऑपरेशन आप ले लीजिए। अब इन दो ऑपरेशनों के आधार पे फील्ड की डेफिनेशन, फील्ड की जो आ, मतलब डेफिनेशन बनती है कि फील्ड कौन सा एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर फील्ड होगा, तो कुछ प्रॉपर्टी होती है, तीन प्रॉपर्टी होती है। Number one, property number one समझिए, ये आपके पास जैसे पहला ऑपरेशन प्लस है, ओके, पहला ऑपरेशन क्या है, प्लस है, तो पहली प्रॉपर्टी बनेगी कि एफ जो होगा वो प्लस के ऊपर क्या होगा, is an abelian group, is an abelian group. अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे, मैं ऊपर ऊपर से अभी इसको बता रहा हूँ कि जो एफ होगा आपका, ओके, एफ जो होगा, सेट एफ जो होगा वो प्लस के ऊपर, ऑपरेशन प्लस के ऊपर क्या बनाएगा आपका, अबेलियन ग्रुप बनाएगा। दूसरा जो होगा एफ़ जो होगा आपका वो ऑपरेशन डॉट के ऊपर यानी मल्टीप्लाई के ऊपर, ओके, बट यहाँ पे एफ़ नहीं रहेगा, एफ़ स्टार रहेगा। एफ़ क्या रहेगा? एफ़ स्टार। अब आप जानना चाहते हैं एफ़ स्टार क्या है? एफ़ स्टार मतलब इसके डोमेन में ज़ीरो इंक्लूड नहीं होगा, ओके। एफ़ स्टार का मतलब इसके डोमेन में ज़ीरो इंक्लूड नहीं होगा, मतलब जो भी आपका फंक्शन होगा उसमें से आप ज़ीरो को रिमूव कर दोगे। एफ इसको लिख लो आप कि एफ़ स्टार का मतलब होता है आपके पास में, एफ़ स्टार का मतलब हुआ करता है set F excluding zero, sorry गलत लिख दिया, F star equal to F excluding zero, yes ये होता है एफ स्टार का मतलब। तो दूसरा प्रॉपर्टी में क्या बता रहा था कि जो एफ स्टार है, ओके, ग्रुप एफ स्टार जो है, सेट ग्रुप एफ स्टार जो है डॉट के साथ कौन सा बनाएगा? इज एन अबेलियन ग्रुप, ये भी अबेलियन ग्रुप बनाएगा, ये भी क्या बनाएगा? अबेलियन ग्रुप बनाएगा। अब तीसरी प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूँ कि तीसरी प्रॉपर्टी क्या होगी जिससे आपका दिया गया एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा आपका, बन जाएगा फील्ड बन जाएगा। तो तीसरी प्रॉपर्टी है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ किसकी? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ आपको तीसरी प्रॉपर्टी रहेगी। जैसे एग्जांपल के लिए आपके पास में यहाँ पर एफ है, ओके, तो एफ में आपके पास में एक दिया है प्लस, दूसरा दिया है डॉट, तो दो एलिमेंट अगर सपोज लो आपके एफ के अंदर के हैं तो आप क्या कह सकते हो कि ए, ओके, आ, इसको इस तरीके से लिखो, इसको आप समझिए इस तरीके से। हाँ देखिए A dot B plus C, इसको ऐसे समझो, A dot B plus C equals to A dot B plus A dot C. अगर ये प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जो होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी अगर होल्ड कर रहा है आपका एफ, तो इसका मतलब एफ जो ये स्ट्रक्चर बनेगी ये क्या बन जाएगी, फील्ड बन जाएगी। यस, तो इस समय ये जो स्ट्रक्चर है ये फील्ड बन जाएगी। तो अभी तो आपने ऊपर ऊपर से देख लिया है, अब थोड़ा सा हम डिटेल में इसको अभी कंटिन्यू करेंगे। किसके बारे में? फील्ड के बारे में हम डिटेल से कंटिन्यू करते हैं। देखिए ठीक है ना, तो फील्ड किसे कहते हैं एक बार फिर से हम फील्ड देखेंगे। तो अभी जो अपने स्ट्रक्चर मैंने आपको बताई कि आप इस स्ट्रक्चर को लेकर के चलिए कि फील्ड के लिए हम किसको पढ़ने जा रहे हैं, फील्ड को पढ़ने जा रहे हैं। तो आप ये स्ट्रक्चर लेकर के चलिए एफ, ओके, यहाँ पे प्लस लगाइए और यहाँ पे डॉट लगाइए, ठीक है ना। तो इसको कैसे समझोगे, नंबर वन क्या है आपके पास में कि एफ जो है, एफ और प्लस क्या बनाएगा, is an abelian group, is an abelian group मतलब ये क्या बनाए, ये ये अबेलियन ग्रुप बनाए, पहली बात। दूसरी बात एफ कॉमा डॉट, ठीक है ना, ये भी क्या बनाए, is an abelian group, एबेलियन ग्रुप यहाँ पे थोड़ी सी कमी है, बताइए क्या कमी है? यस, यहाँ पे स्टार रहेगा। क्या रहेगा? स्टार रहेगा। और एफ स्टार याद कर लो कि एफ स्टार क्या होता है? एफ स्टार इक्वल्स टू होता है सेट एफ में से आप जीरो को रिमूव कर दो, ठीक है ना। सेट एफ में से जीरो को रिमूव कर दो, इसको ऐसे भी लिखा जाता है। और आप जानते हो हायर मैथ्स में सिंबल तो हर जगह परेशान करता ही है, तो इसको इस तरीके से लिखा जाता है एफ स्लैश ज़ीरो, ठीक है ना। मतलब कि क्या बनेगा ये, मतलब ये एडिशन के रिस्पेक्ट में भी एबेलियन ग्रुप बनेगा, ये मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में भी एबेलियन ग्रुप बनेगा। और तीसरी जो चीज़ है, तीसरी चीज़ है कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा एफ, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा एफ, तो ये आपका फील्ड कहलाएगा जब तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाएगी। एग्जाम्पल के लिए मैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी की बात करूं तो तीन एलिमेंट अगर आप ए बी सी हैं, so you can say A dot B plus C equals to A dot B plus A dot C, ये एक प्रॉपर्टी हो गई। दूसरी प्रॉपर्टी हो जाएगी आपके पास में ए, इसको पलट करके A plus B dot C, इधर से भी ध्यान देंगे, ओके। तो A plus B dot C that is equal to A dot C plus B dot C, yes. तो अगर यहाँ पर ये प्रॉपर्टी होल्ड हो रही तो जो आपके पास एफ है, जो आपके पास ग्रुप एफ है, then group F is said to be field F, okay. मतलब अब वो जो है वो ग्रुप एफ था वो क्या बन चुका है, पहले ग्रुप था नॉर्मली, अब वो क्या बन चुका है, अब वो फील्ड बन चुका है। अब चलिए कुछ हम एग्जाम्पल लेते हैं फील्ड के। यदि हम आपसे पूछें कि कुछ एग्जाम्पल्स ऑफ फील्ड के बता दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन होते हैं। Example of field, okay, example of field. तो एग्जाम्पल ऑफ फील्ड क्या है, एग्जाम्पल ऑफ फील्ड ले लीजिए। सबसे पहला है field by field of real number, पहला लिख लो field of real number, field of real number. तो जो रियल नंबर का फील्ड बनेगा उसे किस तरीके से शो कर सकते हो, आर ये लगाते ही आप लोग जानते हो, एंड प्लस और यहाँ पे कितना डॉट, तो ये भी रियल नंबर का फील्ड बनेगा। दूसरा field on complex number, complex number का भी फील्ड होता है। देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर का फील्ड कैसे होगा, आप यहाँ पे लिखेंगे सी, काट सकते हैं इसको चाहे तो, ना भी काटे तो बात ही की है, प्लस और क्या डॉट है। तीसरा फील्ड आपका कौन सा है, तीसरा फील्ड आप लिख सकते हैं field of rational number, okay, rational number, rational number. तो रेशनल नंबर का जो फील्ड बनेगा उसे कैसे लिखेंगे, क्यू और ये प्लस और ये कितना डॉट, सॉरी और ये डॉट, ये बन गया आपका रेशनल नंबर, ठीक ना। आ, अब इसके बाद <clears throat> आपके पास एक और फंक्शन हुआ करता है जिसे हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे, Z N, okay, Z N इस तरीके से लिखा जाता है। अ, अगर यदि ऑपरेशन की बात की जाए एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर की, तो जेड एन और ऐसे प्लस लिखते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं addition modulo, Addition modulo, addition modulo on N, addition modulo on N, ठीक है ना। इसे हम एडिशन मॉडुलो ऑन एन बोलते हैं। तो ये जो है अगर आप इसको प्राइम नंबर में लोगे एडिशन मॉडुलो, अब समझो एक और लिख सकते हैं हम इसको, ऐसे प्लस को बना दिया जाता है Z N multiplication, sorry dot में ले लो यदि आप इसको, ओके डॉट में यदि आपने इसको ले लिया है, यस, तो यदि आपने इसको डॉट में ले लिया या मल्टीप्लाई ऐसा कर दिया है तो इसे हम क्या बोलते हैं, multiplication, multiplication modulo, modulo, multiplication modulo, okay. तो अब इससे संबंधित एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर बनती है जो कि फील्ड कहलाएगा। तो वो क्या होता है नोट करिए उसको, Z P, okay, Z P defined on addition modulo on prime और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो ऑन प्राइम, ठीक है ना। ये तो ये जो आपके पास में स्ट्रक्चर, यहाँ पे डॉट कर दो, डॉट प्राइम, तो यहाँ पर जो आपके पास में ये जो स्ट्रक्चर है ये भी क्या है, एक फील्ड है, ये भी क्या है, एक फील्ड है, ठीक है ना। और इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं एडिशन मॉडुलो, इसे बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो, ठीक है ना। और नॉर्मली ये जेड एन होता था, बट यहाँ पे पी का मतलब क्या है, प्राइम है, मतलब पी is prime, यहाँ पे पी का मतलब प्राइम होता है। तो ये भी मैं कभी डिटेल में आपको पढ़ाऊंगा तब आपको इसका मतलब समझ में आएगा। अभी केवल आप ध्यान में रखिए कि ये एक कैसा है, ये भी एक फील्ड हुआ करता है। अच्छा, अब देखिए, क्योंकि हम स्टार्ट तो किए थे LINEAR ALGEBRA, अब LINEAR ALGEBRA में सबसे पहले मैं मैट्रिक्स में पढ़ाऊंगा। अब ये देखिए कि अगर मैट्रिक्स में आपको बाय डिफ़ॉल्ट बोला ना गया हो कि मैट्रिक्स कौन सा मैट्रिक्स है, रियल मैट्रिक्स है कि कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स है कि आ, मतलब किस टाइप का मैट्रिक्स है, ओके, नेचुरल तो खैर बनेगा नहीं, है ना। कौन कौन से मैंने बताए थे, रियल फील्ड बताया था मैंने आपको, और मैंने आपको कॉम्प्लेक्स नंबर फील्ड बताया मैंने आपको, मैंने आपको रेशनल नंबर फील्ड बताया। तो by default, okay, by default अगर आपको मैट्रिक्स में ये ना लिखा हो कि ये किस फील्ड में डिफाइन है, अगर ये ना बोला गया हो कि ये जो मैट्रिक्स है ये किस फील्ड में डिफाइन है, किस फील्ड में डिफाइन है, तो आप क्या लेकर के चलेंगे, आप वहाँ पर अपना जो फील्ड है उसको आप कॉम्प्लेक्स लेकर के चलेंगे। क्या लेकर के चलेंगे, कॉम्प्लेक्स लेकर के। जब तक आपको बोला ना गया हो तो आप वहाँ पे कॉम्प्लेक्स लेकर के चलेंगे, ओके। तो आपका जो फील्ड रहेगा वो क्या रहेगा, C, okay, plus dot particularly ये है, या आप ऐसा भी कह सकते हो सी और ऑपरेशन ओ वन और ओ टू, इस तरीके का आपको फील्ड डिफाइन रहेगा मैट्रिक्स के लिए। तो ये हमारा एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर रहा आज का, और इसमें मैंने आपको केवल INTRODUCTION दिया है फील्ड के बारे में, साइक्लिक ग्रुप के बारे में, ग्रुप के बारे में, ग्रुप की प्रॉपर्टीज़ के बारे में, है ना। एक बार फिर से मैं आपको एडिशन मॉडलो और प्रोडक्ट मॉडलो के बारे में जो फंक्शन का डायग्राम होता है मैं बता देता हूँ आपको। वैसे जेड एन को बोलते हैं हम लोग क्या, addition modulo on N, addition modulo एन, ठीक है ना, ये बोला जाता है। तो जो हमको फंक्शन जो डिफाइन किया हमने, ओके, वो जेड पी होता है, जेड पी, और ये क्या होता है, प्लस ऑपरेशन पे पी प्राइम नंबर से और डॉट ऑपरेशन पे पी। तो याद रखिएगा ये भी क्या है, एक ये भी फील्ड बनता है, ठीक ना, ये भी फील्ड बनता है। तो धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाएगी आपको, तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। एक छोटा सा और कंसेप्ट मैं आपको डिस्कस करता हूँ कि आप ये मैं आपसे पूछूँ कि बताइए कि कौन सा सेट बड़ा होता है, रेशनल का या इरेशनल का। मैं आपसे पूछूँ कि कौन सा सेट जो हुआ करता है बड़ा हुआ करता है, रेशनल का या इरेशनल का। तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो क्यू होता है रेशनल होता है, वो क्या होता है, फाइनाइटली इनफाइनाइटली इनफाइनाइटली काउंटेबल हुआ करता है। ओके, इनफाइनाइटली क्या होता है, काउंटेबल होता है, या काउंटली भी, काउंटेबली इनफाइनाइट, इसको या आप इनफाइनाइटली काउंटेबल भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत बात नहीं है। और अगर आप ये और क्यू बार जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, ये होता है इनफाइनाइटली अनकाउंटेबल, मतलब कुल मिला के ये क्या है, इन अनकाउंटेबल ही है, अनकाउंटेबल ही है। तो जैसे कि आप जानते हैं कि यदि मैं, मेरे पास कोई सेट ए है तो सेट ए का जो कार्डिनलिटी होता है उसके पावर सेट से हमेशा क्या हुआ करता है, कम हुआ करता है। Cardinality of set A is always less than cardinality of power set of A. इसी तरीके से यहाँ पर क्यू यानी कि रेशनल नंबर की जो कार्डिनलिटी होगी वो उसके पावर सेट ऑफ क्यू से हमेशा क्या होगी, कम होगी। पावर सेट ऑफ क्यू से क्या होगी, कम होगी। रेशनल नंबर क्या होते हैं, फाइनाइटली काउंटेबल होते हैं। तो इनके मैं क्या बोल सकता हूँ, इसको मैं, इसको मैं बोल सकता हूँ एल्फ नॉट, इसकी कार्डिनलिटी क्या बन जाएगी, क्योंकि फाइनाइटली काउंटेबल, इनफाइनाइटली काउंटेबल है, तो aleph naught is less than, और ये तो इनफाइनाइट है क्योंकि पी क्यू जो है इनफाइनाइट बनेगा, तो उसको आपने कोई नाम दे दिया सी, लाइक कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है ना वो भी इनफाइनाइट हुआ करते हैं, अनफाइनाइटली इनफाइनाइटली अनकाउंटेबल होते हैं वो भी, तो इसलिए इसको सी दे सकते हैं। इसका मतलब यहाँ से क्लियर हो रहा है कि जो आपका रेशनल नंबर है उसकी कार्डिनलिटी हमेशा इरेशनल नंबर से क्या होती, कम होती। तो आप लिख सकते हैं कि cardinality of rational number is less than cardinality of irrational number. ठीक है, तो आज की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं और काफ़ी थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर लॉजिकल होती हैं, डिफ़िकल्ट लगती हैं, तो आप लोग संयम बनाए रहें, पढ़िए। Thank you so much for being with Lokesh sir, unlimited study zone. Bye bye.